सो वेलकम फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का डेली न्यूज़ अपडेट्स के सीरीज में। बेसिक नॉलेज के साथ साथ फ्रेंड्स, अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो ये वीडियो आपके लिए बेहद महत्वपूर्ण रहने वाला है। अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। चलिए शुरू करते हैं और देखते हैं कि आज की अपडेट क्या कहती है। दोस्तों, हाल ही में अमेरिका के राष्ट्रपति जो बाइडेन ये यूक्रेन पहुंचे और इनकी जो यूक्रेन की यात्रा थी, इनका जो विजिट था वो एक हाई रिस्क विजिट माना जा रहा है। अब इस विजिट को हाई रिस्क विजिट इसलिए बोला जा रहा है क्योंकि Russia जो है ये यूक्रेन पर लगातार और कभी भी बॉम्बिंग कर सकता है और ऐसे में अगर बाइडेन को कुछ होता है तो तीसरा विश्व युद्ध होना लगभग तय है। ठीक है, ऐसे में जो वर्ल्ड वार थ्री है उसकी संभावना काफी हद तक बढ़ जाती है और इसी को देखते हुए अमेरिका ने पहले ही Russia से इस बारे में बात की होगी। देखिए, यूक्रेन में जो बाइडेन की जो यात्रा थी फ्रेंड्स, ये पाँच घंटे की थी और इसीलिए अमेरिका ने पहले ही Russia से इस बारे में बात कर ली थी कि जो बाइडेन है ये कुछ टाइम के लिए यूक्रेन की यात्रा पर है। और इसी को देखते हुए पुतिन ने अपनी सेना को आदेश दिया कि बाइडेन जो है ये यूक्रेन में पांच घंटे के लिए विजिट कर रहे हैं और सभी बॉम्बिंग को रोकने के लिए पुतिन ने अपनी सेना को आदेश दिया था। देखिए, बाइडेन का जो यूक्रेन का दौरा था ये बेहद गोपनीय रखा गया था, इसको काफी सीक्रेट रखा गया था। बाइडेन जो है शनिवार की रात को रवाना हो गए थे और पोलैंड की सीमा में पहुंचकर बाइडेन जो है कुछ समय के लिए ट्रेन का इन्होंने सफर किया और उसके बाद वो कीव पहुंचे। कीव यूक्रेन की कैपिटल है फ्रेंड्स। लेकिन सोमवार की शाम तक ये बताया जा रहा था कि बाइडेन जो है अभी तक वाशिंगटन में ही है, लेकिन जैसा कि मैंने आपको बताया कि जो यात्रा थी इसको काफी गोपनीय रखा गया था। बाइडेन जो है शनिवार की रात को ही अमेरिका से निकल चुके थे। साथ ही बाइडेन के साथ इस यात्रा में राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार सुलिवन, साथ ही रिपोर्टर्स थे। ठीक है, लेकिन उनको किसी तरह के मोबाइल या किसी भी तरह के कोई डिवाइस ले जाने की अनुमति नहीं थी। फ्रेंड्स, जो बाइडेन ने यूक्रेन पहुंचने के पश्चात वहां के नागरिकों की काफी तारीफ करी है। बाइडेन ने कहा है कि बिना किसी सैन्य ट्रेनिंग के यहाँ की जो जनता है, यहाँ के जो नागरिक है, इन्होंने किस प्रकार Russia के सैनिकों का सामना किया है, ये काफी काबिल तारीफ है। ये बहुत शानदार तरीके से यहाँ की जो जनता है उन्होंने लड़ाई लड़ी है। इसके साथ ही बाइडेन ने यह भी कहा है कि यूक्रेन को अमेरिका का जो समर्थन है ये लगातार मिलता रहेगा और अमेरिका यूक्रेन के साथ हमेशा खड़ा रहेगा। इसके साथ ही जेलेंस्की जो कि यूक्रेन के प्रेसिडेंट है, उन्होंने इस विजिट को लेकर कहा है कि बाइडेन का जो टूर यूक्रेन में था ये अमेरिका और यूक्रेन के संबंधों के पूरे इतिहास में अभी तक का सबसे महत्वपूर्ण टूर था, सबसे महत्वपूर्ण दौरा था और हमारे बीच बातचीत काफी सार्थक रही है। इसके साथ ही जेलेंस्की ने आगे ये कहा है कि इसका जो असर है, इस विजिट का जो असर है, ये निश्चित तौर पर युद्ध के मैदान में दिखाई देगा। अब ये जो बात थी ये जेलेंस्की ने पुतिन को निशाना बनाते हुए कही थी। बाइडेन ने कीव में कहा था कि जब तक यूक्रेन को हथियारों की जरूरत होगी अमेरिका उसकी हमेशा मदद करता रहेगा। दोस्तों, रिपोर्टर्स की अगर माने तो राष्ट्रपति पुतिन को बाइडेन के दौरे की जानकारी पहले ही दी गई थी। ठीक है, जैसा कि मैंने आपको बताया था, बाइडेन की इस यात्रा को लेकर व्हाइट हाउस ने जो जानकारी सार्वजनिक की थी उसमें यह बताया गया था कि राष्ट्रपति बाइडेन जो है ये 21 से 22 फरवरी के मध्य पोलैंड की यात्रा पर जाएंगे। ठीक, लेकिन अचानक से जो बाइडेन थे इन्होंने अपना प्लान बदल लिया और ये पोलैंड की यात्रा की जगह कीव पहुंच गए। और रिपोर्टर्स ने यह बताया था कि बाइडेन जो है पोलैंड की यात्रा पर जाएंगे और पोलैंड में तैनात जो अमेरिकी सैनिक है उनसे मिलेंगे। ठीक है, और पोलैंड के प्रधानमंत्री से युद्ध के मुद्दे पर कुछ बातचीत करेंगे। ठीक है, लेकिन लास्ट टाइम पे वो कीव पहुंच गए।
और इस तरह से बाइडेन का जो पोलैंड का दौरा था, ये यूक्रेन का सरप्राइज विजिट बन गया। देखिए बाइडेन जो है ये पूरे पाँच घंटे तक कीव में रहे थे और इसी बीच पूरे शहर में एयर रेड सायरन्स की आवाज गूंज रही थी। देखिए ये जो सायरन है ये तब एक्टिव होते हैं फ्रेंड्स जब हवाई हमले का अलर्ट जारी होता है, और इसको एक तरह से हम बोल सकते हैं कि एक तरह का दिखावा था। ठीक है, दिखावा इस वजह से हम बोल रहे हैं क्योंकि व्लादिमीर पुतिन ने ये पहले ही वहां की सेना को, यानी कि Russia की जो सेना यूक्रेन में थी, उसको पहले ही आदेश दे दिया था कि किसी तरह की कोई बॉम्बिंग या किसी तरह का कोई हमला ना किया जाए। लेकिन हाँ, यहाँ पे हम बाइडेन की भी प्रशंसा करेंगे क्योंकि उन्होंने काफी रिस्क लेकर वहां पे वो गए थे। देखिए हालांकि यूक्रेन की जो डिफेंस मिनिस्ट्री है उनका कहना था कि ये सायरन हमले की वजह से एक्टिव नहीं हुए थे, ये बाइडेन के दौरे की वजह से इन्हें एक्टिव किया गया था। अब देखिए बाइडेन जो है फ्रेंड्स, इसने कीव को 500 मिलियन डॉलर की अतिरिक्त सैन्य सहायता देने का वादा किया है। मतलब अमेरिका जो है यूक्रेन को 500 मिलियन डॉलर की अतिरिक्त अमेरिकी सहायता का नया पैकेज देगा, जिसमें गोला बारूद, एंटी आर्म्स सिस्टम, साथ ही हवाई रडार निगरानी, ये सारी चीजें शामिल है। और ये सारी चीजें देने का जो बयान जारी किया गया था फ्रेंड्स, ये अमेरिकी विदेश मंत्री एंटनी ब्लिंकन के द्वारा जारी किया गया था। इन सभी खबरों के बीच एक और अपडेट सामने आती है कि जो व्लादिमीर पुतिन है, इन्होंने अमेरिका के साथ अपनी न्यू स्टार्ट संधि जो कि 2011 में लागू की गई थी उसको रद्द करने की घोषणा कर दी है। फ्रेंड्स, न्यू स्टार्ट संधि जो है इसको 5 फरवरी 2011 में लागू किया गया था और जब इसको लागू किया गया था तो इसकी अवधि थी 10 वर्ष, यानी कि 2011 में इसकी शुरुआत हुई थी और 2021 में यह संधि खत्म होने वाली थी। और 2021 में जब यह संधि खत्म होने वाली थी तो इसको 5 वर्ष के लिए और बढ़ा दिया गया था, यानी कि Russia और अमेरिका के बीच यह संधि 2026 तक रहने वाली थी। लेकिन हाल ही में व्लादिमीर पुतिन ने पश्चिमी देशों को परमाणु युद्ध की चेतावनी दे दी है और कहा है कि ऐतिहासिक न्यू स्टार्ट संधि को हम निलंबित कर रहे हैं, इसको हम सस्पेंड कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि Russia जो है ये नए स्ट्रेटेजिक सिस्टम को युद्ध के लिए तैनात कर रहा है। और इसके साथ ही पुतिन ने फ्रेंड्स ये भी चेतावनी दी है कि Russia जो है ये अपने परमाणु परीक्षण को फिर से शुरू कर सकता है। साथियों, पुतिन जब Russia को संबोधित कर रहे थे तो संबोधन के दौरान उन्होंने पश्चिमी देशों पर Russia को नष्ट करने की कोशिश का इल्जाम लगाया। पुतिन ने अपने भाषण के दौरान इस बात का दावा किया है कि Russia को युद्ध के मैदान में हराना किसी भी कंट्री के लिए अब नामुमकिन है, यह इम्पॉसिबल है। पुतिन ने अमेरिका को चेतावनी देते हुए यह कहा है कि अमेरिका वैश्विक स्तर पर युद्ध को भड़का रहा है। ठीक है, अमेरिका वैश्विक स्तर पर Russia और यूक्रेन युद्ध को भड़का रहा है। ऐसे में Russia जो है ये न्यू स्टार्ट संधि को सस्पेंड कर रहा है। दोस्तों, अमेरिकी फॉरेन डिपार्टमेंट की एक वेबसाइट है, उसके मुताबिक 5 फरवरी 2018 तक अमेरिका और Russia ने संधि का अच्छे से पालन किया था। न्यू स्टार्ट संधि के तहत अमेरिका और Russia ये 700 स्ट्रेटेजिक हथियारों के लॉन्चर्स को तैनात करने पर राजी हुए थे। इसमें अंतर महाद्वीपीय बैलिस्टिक मिसाइल यानी कि आईसीबीएमएस, साथ ही सबमरीन लॉन्च बैलिस्टिक मिसाइल यानी कि एसएलबीएमएस, और इसमें परमाणु हथियारों से लैस भारी बम वर्षक विमान, ये सारी चीजें इसमें शामिल थी। देखिए, अगर Russia जो है अगर ये न्यू स्टार्ट संधि को तोड़ता है या अपने कदम इसमें पीछे हटाता है तो ऐसे में Russia और अमेरिका की परमाणु हथियार बनाने की जो लड़ाई है फिर से शुरू हो जाएगी। पुतिन ने पहले ही इसमें ऐलान किया था कि वो परमाणु हथियार का विकास फिर से शुरू करेंगे।
देखिए, दुनिया भर के देशों के मुकाबले Russia के पास पहले से सबसे ज्यादा परमाणु हथियार है। फ्रेंड्स, अगर संधि टूटती है तो Russia नए परमाणु हथियार बनाएगा और इसी के जवाब में अमेरिका भी परमाणु हथियारों का निर्माण करेगा और इससे दुनिया में परमाणु हथियारों की जो रेस है वो फिर से शुरू हो जाएगी। यानी कि अगर न्यू स्टार्ट संधि टूटती है तो फ्रेंड्स इससे पूरी दुनिया पर परमाणु हथियारों का जो भी न्यूक्लियर वेपन्स है इनका खतरा दोबारा मंडराने लगेगा, जो कि पूरी दुनिया के विनाश का कारण बन सकता है। चलिए आज के वीडियो में इतना ही। आशा करता हूँ कि आपको सब कुछ अच्छे से समझ में आएगा। फ्रेंड्स, अगर इससे रिलेटेड कोई अपडेट आती है तो हम आपको नेक्स्ट वीडियो में बता देंगे। अगर आपने अभी तक चैनल को Subscribe नहीं किया तो प्लीज चैनल को Subscribe कर लीजिए। Wish you all the very best. Thank you so much.